Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम nagpuri की जो मुख्य रचनाएं हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, यानी कि nagpuri के जो मुख्य मुख्य रचनाएं हैं और उनके रचनाकार हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि इससे एग्जाम में दो से तीन प्रश्न पूछा जाता है प्रत्येक एग्जाम में, इसलिए इनको याद करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। और जो भी यहाँ रचना है सब सारा महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पहले करेंगे व्याकरण संबंधी, बहुत ही महत्वपूर्ण है। जितना व्याकरण और रचनाकार है उसको तो एकदम रट जाना है, क्योंकि हर एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन। तो पहला नंबर पे है notes on the Gawari dialect of Lohardaga Chota Nagpur, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है ये? क्योंकि ये nagpuri का पहला व्याकरण है, इससे बहुत सारा प्रश्न पूछा जाता है। और ये लिखा गया है ई एच व्हिटली के द्वारा अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। ये भी पूछा जाता है किसके द्वारा लिखा गया है, और ये भी पूछा गया है कि किस लिपि में लिखा गया है, तो ये रोमन लिपि में लिखा गया है। तो इतने सारे प्रश्न इससे पूछा जा चुका है। इसके notes on the Gawari dialect of Lohardaga Chota Nagpur के का रचनाकार है क्या, इस तरह से क्वेश्चन उत्पाद सिपाही भर्ती परीक्षा में भी दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है grammar of the Nagpuriya Sadani language, ये कोनराड बुकाउट के द्वारा लिखा गया है उन्नीस सौ छह ईस्वी में। याद रखिएगा ये उन्नीस सौ छह ईस्वी में लिखा गया है। तो ये सब आपको रट जाना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसके बाद लैंग्वेज हैंडबुक सदानी, जो कि हेनरिक फ्लोर के द्वारा उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में लिखा गया है। इससे भी दारोगा के एग्जाम में दो हज़ार सत्रह में जो एग्जाम हुआ था दारोगा का, उसमें पूछा था कि लैंग्वेज हैंडबुक सदानी का है के, तो क्या है, तो एक ग्रामर है, कविता है, इस तरह से ऑप्शन था, तो क्या हो जाएगा, ग्रामर है। इसके अलावा भी हाई स्कूल के एग्जाम में पूछा था एक क्वेश्चन, उसमें ऑप्शन में दिया था कि इनमें से कौन ग्रामर का लेखक नहीं है, का व्याकरण का रचनाकार नहीं है का। उसमें ई एच व्हिटली का नाम था, कोनराड बुकाउट का नाम था, हेनरिक फ्लोर का नाम था, इसके अलावा और एक कोई सिंक्लेयर नाम जोड़ दिया था। तो आपको अगर ये याद रहेगा तो आप आसानी से क्वेश्चन कर सकेंगे। तो उसमें गलत ऑप्शन कौन था, सिंक्लेयर। उसके बाद है सिंपल सदानी ग्रामर, तो सिंपल सदानी ग्रामर के लेखक कौन है, पीटर शांति नौरंगी। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पॉइंट है नागपुरिया सदानी बोली का व्याकरण, जो कि पीटर शांति नौरंगी के द्वारा उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में लिखा गया है। इससे भी प्रश्न jssc में पूछा जा चुका है, बोली का व्याकरण। और एक है नागपुर nagpuri सदानी व्याकरण और बोली का व्याकरण, दोनों अलग अलग है। ये उत्पाद सिपाही एग्जाम में पूछा गया था दो हज़ार उन्नीस में, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। यहाँ जितना भी है सब सारा महत्वपूर्ण है। Nagpuri भाषा का संक्षिप्त परिचय, ये लिखा गया है पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा उन्नीस सौ सत्तर ईस्वी में। उसके बाद nagpuri भाषा, ये डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी उन्नीस सौ छिहत्तर में लिखे थे। इसमें सारे इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम बोल नहीं रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। Nagpuri व्याकरण धारावाहिक रांची एक्सप्रेस, ये संत कुमार पांडे के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है Nagpuri सदानी व्याकरण, ये भी उमेश नंद तिवारी और शकुंतला मिश्र के द्वारा लिखा गया है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, ये पूछा गया है दरोगा के एग्जाम में कि Nagpuri सदानी व्याकरण के लेखक कौन है, तो उमेश नंद तिवारी और शकुंतला मिश्र। तो ये जो नौ रचना है बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा एक टोटल Nagpuri में है, थोड़ा सा उसको भी एक ग्रामर माना गया है, जो कि श्रवण कुमार गोस्वामी के द्वारा लिखा, सॉरी पंडित योगेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा लिखा गया है। आगे देखते हैं निबंध संबंधी। तो निबंध में कौन कौन सा निबंध है? आमत गुरुआ नोनछर, ये राम अवतार जी के द्वारा लिखा गया है। फुर्सत के चखना, ये राम अवतार जी के द्वारा ये भी लिखा गया है। नेरुआ लोटा ऑफ सांस्कृतिक अवधारणा, ये डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है। Nagpuri भाषा और साहित्य हिंदी, ये भी डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है। Nagpuri भाषा एवं उद्गम एवं विकास, ये भी डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है, ये निबंध भी। इसके अलावा निबंध है Nagpuri और उसके वृहत्त्रय हिंदी, ये भी डॉक्टर श्रवण कुमार गोस्वामी के द्वारा लिखा गया है। फूलसुंदरी निबंध डॉक्टर कृष्ण प्रसाद साहू के द्वारा लिखा गया है। परकला लिखा गया है डॉक्टर कृष्ण प्रसाद साहू के द्वारा। ततनमा ये लिखा गया है श्री कर्मदयाल के द्वारा। उसके बाद उपन्यास, उपन्यास से भी प्रश्न पूछे गए हैं। तो शंकर गोटेक जिंदगी, इस उपन्यास के लेखक हैं प्रफुल्ल कुमार राय जी। शंकर गोटेक जिंदगी के लेखक कौन है? प्रफुल्ल कुमार राय जी। और चक्री, चक्री उपन्यास के लेखक बाल मुकुंद बड़ाइक, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दखल दहनी पंचम साहू के द्वारा लिखा गया है और सरई गाढ़ा भी पंचम साहू के द्वारा लिखा गया है। फिर सातों नदी पार जो उपन्यास है वो शकुंतला मिश्र के द्वारा लिखा गया है। तो उपन्यास को भी आपको याद कर लेना होगा। उसके बाद है कहानी साहित्य। तो कहानी साहित्य में सोनझर, तो सोनझर कहानी पुस्तक ये प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है। सोनझर कविता भी है, याद रखिएगा, सोनझर नाम से कविता पुस्तक भी है और कहानी पुस्तक भी। तो लिखा क्या है, दोनों लिखा गया है प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा। आगे है रिंगचिंगिया, रिंगचिंगिया कविता हम लोग पढ़े थे तो वो कविता था, और रिंगचिंगिया के नाम से एक पुस्तक भी है, कहानी पुस्तक, तो ये प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है। काका कर कहानी ये बड़ाइक ईश्वरी प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। मेंजूर पाइक जो कि नईमुद्दीन मिर्दाहा के द्वारा लिखा गया है। बिंझिया, बिंझिया लिखा गया है शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा। उसके बाद है खुखड़ा रुगड़ा प्रकाशक, ये Nagpuri प्रचारिणी सभा के द्वारा इसको लिखा गया है। तो इसमें ये प्रश्न पूछा गया है, खुखड़ा रुगड़ा के बारे में पूछा गया था टीचर के एग्जाम में कि इकर में कौन कहानी संकलन है के, और ऑप्शन में खुखड़ा रुगड़ा था, तो सही आंसर क्या हो जाएगा? खुखड़ा रुगड़ा। उसके बाद कांटी भी याद रखिएगा, कांटी से भी प्रश्न पूछा जाता है। कांटी भी क्या है? कहानी संग्रह है। कथा संगम ये लिखा गया है कला संस्कृति विभाग और झारखंड सरकार के द्वारा। आगे है नाटक साहित्य। नाटक साहित्य में ठाकुर विश्वनाथ शाही, ये प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है महादान और असुर कन्या, ये शिव अवतार चौधरी के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है अखरा निंदाय गलक। अखरा निंदाय गलक ये डॉक्टर गिरिधारी राम गोंझू गिरिराज के द्वारा लिखा गया है। इसके अलावा मरांग गोमके जयपाल सिंह, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये डॉक्टर गिरिधारी राम गोंझू गिरिराज के द्वारा लिखा गया है। और महाराजा मदरा मुंडा, ये भी इम्पोर्टेंट है, ये गिरिधारी राम गोंझू के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है अंधविश्वास, ये तिनकौड़ी साहू के द्वारा। नावा इंजोर जो है अशोक पागल के द्वारा, नूतन इंजत अशोक वनकार के द्वारा, और रेडियो ले दुई ठो Nagpuri नाटक ये डॉक्टर विशेश्वर प्रसाद केसरी बीपी केसरी के द्वारा। आगे है गीत पुस्तक। गीत पुस्तक भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखेंगे। Nagpuri फाग शतक ये लिखा गया है घासीराम के द्वारा। देखिए ये प्रश्न भी एग्जाम में पूछा गया था, टीचर के एग्जाम में, उसमें थोड़ा सा क्वेश्चन में पूछ दिया था कि Nagpuri फाग शतक कब प्रकाशित हो रहे हैं, तो ये हुआ था 1911 ईस्वी में। तो इस तरह से प्रश्न पूछ देता है। घासीराम। दुर्ग सप्तशती किसके द्वारा लिखा गया है? घासीराम के द्वारा। उसके बाद है खोथा। खोथा है फूल, पूजा का फूल है, और जागी जवानी चमकी बिजुरी, ये तीनों किसके द्वारा लिखा गया है? तो लाल रणविजय नाथ सहदेव के द्वारा। इसके बाद गीत में है गीत कुछ कुछ होगा यहाँ पर, गीत कुछ आइज के कुछ काइल के। इसके अलावा मेघ गीत, पतई एक कोयनार के, सीठा कुछ मीठा, हम कहाँ चल आली और निंझल दिया, ये जितना भी रचना है ये सभी शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा गया है। आगे है Nagpuri कुहू। Nagpuri कुहू लिखा गया है संत कुमार पांडे के द्वारा। उसके बाद है वनमाला जो कि सच्चिदानंद राय के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है एक खांधी केवरा कर फूल, ये भी इम्पोर्टेंट है, नईमुद्दीन मिर्दाहा के द्वारा लिखा गया है। उलाहना उपेंद्र पाल नहन जी के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद फगुआ गीत, फगुआ गीत भी पूछा गया है शायद, यह क्वेश्चन में है कहीं पास, ये धनीराम बख्शी के द्वारा लिखा गया है, ये भी इम्पोर्टेंट है। Nagpuri झूमर डमकच ब्याह गीत, ये धनीराम बख्शी के द्वारा लिखा गया है, तो ये दोनों भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है Nagpuri संगीत सुमनावली कुसुमावली, ये उपेंद्र पाल नहन, और नारद मोहलीला जो कि गीत नाट्य है उपेंद्र पाल नहन, ये भी इम्पोर्टेंट है।
उसके बाद महाकाव्य में दो महाकाव्य हैं, दोनों को याद करना है आपको। रामायणी सीतायन जो कि पंडित मृत्युंजय नाथ शर्मा के द्वारा लिखा गया है, और अविनाशी घास घासी ये कृष्ण प्रसाद साहू कलाधर के द्वारा लिखा गया है महाकाव्य। तो दो महाकाव्य हैं, दोनों को याद करना है। उसके बाद खंड काव्य में लंका कांड, लंका कांड दो लंका कांड है, एक जयगोविंद मिश्र के द्वारा लिखा गया है और एक कंचन के द्वारा। उसके बाद वीर राघव चरित ये गौरी नंदन शर्मा के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद नल दमयंती चरित ये दृगपाल राम देवघरिया के द्वारा लिखा गया है। आगे है भगवान एक पूरब, ये शारदा प्रसाद शर्मा के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद है विप्लवी महान जो कि शारदा प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। मेवाड़ केसरी उपेंद्र पाल नहन जी के द्वारा लिखा गया है। अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ ग्रुप से ज़रूर जुड़िए, क्योंकि जो पीडीएफ ग्रुप में जुड़े हैं उनको ये सारा पीडीएफ दे दिया जाता है। लव कुश चरित ये बलदेव साहू के द्वारा लिखा गया है। उसके बाद कविता पुस्तक में फिर देखते हैं रिंगचिंगिया, मैंने बताया था रिंगचिंगिया कविता भी है और कविता पुस्तक भी है प्रफुल्ल कुमार राय के द्वारा। सोनझर, सोनझर ये भी कहानी पुस्तक भी है और कविता पुस्तक भी है प्रफुल्ल कुमार राय जी का। सत्यार्चन डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी, बोल आपन बोली ये भी डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा लिखा गया है। अचरा, अचरा मंजू ज्योत्सना हंस के द्वारा लिखा गया है, यह पूछा गया है राजस्व कर्मचारी के एग्जाम में। तो देखिए इन्हीं में से कोई क्वेश्चन उठा देता है तो आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। सीतक बूंद हम लोग पढ़े भी हैं, भुवनेश्वर अनुज। झारखंड दर्पण सी डी सिंह के द्वारा। कुछ ओस कुछ अंगोर शिव अवतार चौधरी, यहाँ पर जो भी पढ़ा रहे हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। बीता भर ठाव, बीता भर ठाव प्रमोद कुमार राय के द्वारा। एक बीता भर पेट कविता भी है जो कि दरोगा के एग्जाम में पूछा गया था, बीता, बीता भर पेट, जो कि खालिक अहमद के द्वारा लिखा गया है। समझू संगी ये राम रतन राम के द्वारा लिखा गया है। और छंदू छन और लोर ये दोनों धनेंद्र प्रवाही के द्वारा लिखा गया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ ग्रुप से जुड़िए, और अगर आप टेस्ट सीरीज से जुड़ते हैं तो आपको सारा मटेरियल जो है nagpuri का वो फ्री दिया जा रहा है और बहुत ही कम दाम में टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। इससे अच्छा और इससे बेहतर कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि हम इस तरह से भी यहाँ से भी एक दो क्वेश्चन ऐड किए हैं, क्योंकि टेस्ट सीरीज बनाना और उसमें क्या पूछा जाएगा उसको डालना दोनों में बहुत फ़र्क है। टेस्ट सीरीज तो हम अभी बीस टेस्ट बना सकते हैं, लेकिन जैसे तैसे बनाने में कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको फ़ायदा नहीं पहुंचेगा तो बेकार है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.